Good morning SGTB student. I am Mandeep, your Pol.Sci teacher from Shri Guru Tegh Bahadur Senior Secondary School, NS9 Ding Road, Sirsa. Dear student, today we are going to start next topic. बेटे जो पहले हमने पंचवर्षीय योजना के बारे में पढ़ा था कि जो पंचवर्षीय योजना स्टार्ट हुई थी उसके कुछ विवाद उत्पन्न हुए थे, वो क्या थे? फर्स्ट था कृषि बनाम उद्योग। जैसे हमने पढ़ा था कि प्रथम पंचवर्षीय योजना में यहाँ पर क्या किया गया था, कृषि के ऊपर क्या अधिक से अधिक क्या बल दिया गया था। वहीं द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत औद्योगिक विकास को प्रमुखता प्रदान की गई थी। द्वितीय योजना और उसके पश्चात अपनाई गई योजना में क्या, क्या था, नेहरू महालनोबिस मॉडल की अनेकों भारतीय विचारकों एवं आलोचकों द्वारा कड़ी आलोचना की गई थी। इन आलोचकों का जो मत था कि कृषि क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था का आधार है, उस पर औद्योगिकरण को प्राथमिक देना किसी भी पक्ष से उचित प्रकट नहीं होता। तो इस प्रकार से आलोचकों ने क्या किया, नियोजित ढंग से क्या कृषि को पीछे धकेलने के प्रयास क्या करते रहे, प्रयास किए जा रहे थे। और इन योजना में औद्योगिकरण पर क्या बल देने के कारण कृषि व ग्रामीण क्षेत्रों को क्या क्षति पहुंचाई गई थी। और इस विषय में योजना आयोग के सदस्य और प्रसिद्ध गांधीवादी अर्थशास्त्री जे सी कुमारप्पा, इसकी पिक दे रखी है, उन्होंने अपनी पुस्तक इकोनॉमिक ऑफ परफॉर्मेंस में एक वैकल्पिक योजना का जो प्रारूप प्रस्तुत किया था, जिसमें उन्होंने क्या ग्रामीण औद्योगिकरण पर बल दिया था। इसी तरह जो चौधरी चरण सिंह जो कि वरिष्ठ कांग्रेसी नेता थे, उन्होंने क्या किया, योजना के इस अंतर्गत कृषि को क्या सर्वोच्च प्राथमिकता देने की जोरदार क्या वकालत की थी। उन्होंने ये विचार प्रकट किया कि शहरी और औद्योगिक वर्ग को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से ही क्या है द्वितीय पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण किया गया था, जिसकी कीमत क्या ग्रामीण जनता और कृषकों को चुकानी पड़ रही थी। तो इस प्रकार बेटे जो इन जो विचारक थे, इन्होंने औद्योगिकरण को कृषि की अपेक्षा कितना सर्वोच्च प्राथमिकता देने की नीति को निम्नलिखित आधारों पर क्या उचित ठहराया था। अब फर्स्ट उसमें है था कि इसमें राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति में आय में वृद्धि के लिए औद्योगिक विकास की आवश्यकता। सेकंड था कि कृषि की तुलना में क्या है औद्योगिक विकास की दर अधिक तीव्र थी। औद्योगिक वस्तुओं की मांग क्या है आय लोच बहुत अधिक थी और निर्मित वस्तुओं में निर्यात के अवसर अधिक मात्रा में उपलब्ध हो सकते हैं। विदेशी निवेशक कृषि की अपेक्षा उद्योगों में निवेश को क्या प्राथमिकता देते हैं और भारत में विद्यमान गरीबी और बेरोजगारी को दूर करने में औद्योगिकरण क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
और औद्योगिक क्षेत्र में क्या है, निवेश करके तथा औद्योगिक क्षेत्र के विकास के द्वारा हम अपने तैयार माल क्या विदेशों में बेचकर विदेशी मुद्रा भी क्या अर्जित कर सकते हैं, जो कि देश के लिए क्या अत्यंत आवश्यक है। नेक्स्ट है कि देश के दुर्बल संसाधनों का प्रयोग क्या करता है, कृषि के अपेक्षा औद्योगिक विकास में भी करके भी विदेशी मुद्रा अर्जित की जा सकती है। कृषि पर देखो जनसंख्या का पहले ही दबाव काफ़ी था और भूमि पर दबाव को कम करने में कृषि उत्पादन को बढ़ाने का एक उपाय जनसंख्या को औद्योगिक क्षेत्रों की ओर क्या करना था, आकर्षित करना था। और जो योजनाकार थे उनका मत था कि अनेकों ऐसे संसाधन हैं जिनकी आवश्यकता केवल कृषकों को ही होती है, जैसे कि स्थानीय मानव एवं मानव शक्ति की आवश्यकता, जबकि औद्योगिक क्षेत्र के विकास के लिए पूंजी, तकनीकी ज्ञान और प्रशिक्षित श्रम की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो समय की मांग को देखते हुए जो योजनाकार थे उनके द्वारा कृषि को और उसके पश्चात क्या औद्योगिकरण को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी। प्रथम योजना में स्पष्ट किया गया था कि कृषि जिसमें सिंचाई भी शामिल है और संचालन शक्ति को सर्वोच्च प्राथमिकता देनी चाहिए, परंतु खदानों के उत्पादन और औद्योगिक विकास के लिए कच्चे माल के उत्पादन में वृद्धि किए बिना उचित औद्योगिक विकास संभव नहीं हो सकता है। तो इस विषय में एक प्रोफेसर लुइस थे, उनका कहना था कि विकास योजना में अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों का क्या एक साथ विकास होना आवश्यक है, ताकि जो कृषि एवं उद्योगों के मध्य जो भी उपभोग है, निर्यात के उत्पादन के मध्य संतुलन है, वो कायम हो सके। और वास्तविकता ये है कि सभी क्षेत्रों का एक साथ विकास होना चाहिए। ये धारणा जितनी सरल है क्या उतनी ही क्या युक्तिपूर्ण है, और इसे हम क्या झुठला नहीं सकते कि हमें क्या सभी योजनाओं का, सभी चीज़ों का साथ के साथ हमें विकास करना चाहिए। अब प्रथम पंचवर्षीय योजना में कृषि के ऊपर भी ज़्यादा जोर दिया गया था और सेकंड में औद्योगिक विकास की तरफ। तो इस प्रकार से योजनाकार कहते हैं कि हमें क्या है, सभी चीज़ों को साथ में लेकर चलना चाहिए, सभी चीज़ों का विकास का इकट्ठा होना चाहिए, तभी क्या देश क्या देश में तरक्की कर सकता है और हमारे देश का संतुलित विकास हो सकता है। तो ये थे बेटे जो आपको आज मैंने करवाया कृषि बनाम उद्योग, जो हमारे मुख्य विवाद का विषय रहे थे। फर्स्ट आपका आज मैंने करवाया, नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में होगा। थैंक्स बेटे, हैव ए नाइस डे।